Hello friends, welcome to my channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ गोन्दे का अचार, जो काफ़ी टाइम तक ख़राब नहीं होगा। तो फिर आइए चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे गोंदों को धो लिया था, उसके बाद में इसको अच्छे से सुखा लिया था। सुखाने के बाद में इस तरह से हम गोंदों को उसकी टहनियों से अलग कर लेंगे, इस तरह से उनको। उसके बाद में इसके ऊपर ये जो टोपी लगी हुई होती है, सारे गोंदों की टोपियों को हम इस तरह से हटा देंगे। देखिए इस तरह से। आप अगर चाहो तो चाकू की सहायता से भी इन टोपियों को हटा सकते हैं। तो ये यहाँ पे मैंने सारे गोंदों की टोपियों को अलग कर लिया है। यहाँ पे मैंने तेल गर्म होने के लिए चढ़ा दिया था। तेल को अब हम गर्म हो जाने देंगे। तेल अच्छे से गर्म हो गया, उसके बाद में हम गोंदे इसमें डाल देंगे। गोंदे हम सावधानी से डालेंगे जिससे कि तेल के छींटे हमारे ऊपर नहीं आए और इन्हें हम मीडियम आंच पर चार से पाँच मिनट के लिए फ्राई करेंगे। बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है हमें, इनका हल्का सा कलर चेंज होते ही हमें आँच को बंद कर देनी है और इसको हमें इस तरह से लगातार चलाते रहना है ताकि गोंदे नीचे कढ़ाई में चिपके नहीं। इस तरह से बनाया हुआ अचार साल भर तक ख़राब नहीं होता है। तो इस गोंदों को हम इस तरह से चलाते रहेंगे। आँच हम मीडियम ही रखेंगे, मीडियम आंच पे ही इसे हम फ्राई करेंगे गोंदों को, जब तक कि गोंदों का कलर चेंज नहीं हो जाए। तो इन्हें फ्राई करते हुए मुझे तीन से चार मिनट हो गए। देखिए गोंदों का कलर चेंज हो गया है, इससे ज़्यादा हम इसे फ्राई नहीं करेंगे। अब हम इसमें ऐड कर देंगे केरी। केरी को डालने के बाद में हम सिर्फ एक मिनट के लिए ही इसे चलाएंगे। आँच हम मीडियम रखेंगे, तेज़ आंच पे इसे हम फ्राई नहीं करेंगे। तेज़ आंच पे करने से गोंदे फटाफट ही जल जाएंगे। तो इसे केरी के साथ में चलाते हुए मुझे लगभग एक मिनट हो गया है। तो बस अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसको एक मिनट हम ऐसे ही चलाते रहेंगे जब तक कि इसमें बबल्स आना बंद नहीं हो जाए तेल में तब तक। तो तेल ठंडा हो गया है। तेल के ठंडे होने के बाद ही हम इसमें मसाले ऐड करेंगे जिससे कि मसाले काले नहीं पड़े। इसके बाद में हम इसमें डाल देंगे दाना मेथी। दाना मेथी को मैंने हल्का सा रोस्ट कर लिया था और इसके साथ में हम डाल देंगे kalonji. यहाँ पे वन टीस्पून जितनी kalonji ली है मैंने। इसके डालने के बाद में मैं इसमें ऐड कर दूंगी सौंफ। सौंफ को मैंने ड्राई रोस्ट करके उसको दरदरा पीस लिया था। और इसी के साथ में हम ऐड कर देंगे दो बड़े चम्मच जितना लाल मिर्च पाउडर। अगर आप गरम तेल में ये मसाला ऐड कर देंगे तो जो मिर्च का कलर होगा वो काला हो जाएगा और अचार दिखने में अच्छा नहीं दिखेगा। और इसी के साथ ही हम डाल देंगे इसमें वन टीस्पून जितनी हल्दी पाउडर। अब हम इन सब मसालों को एक बार अच्छे से मिला देंगे। एक बार आप इस तरह से अचार बना के ज़रूर ट्राई करें, आपको ज़रूर पसंद आएगा। तो एक बार मैंने इन सब मसालों को अच्छे से मिला दिया। इसके बाद में हम इसमें मिला देंगे नमक। यहाँ पे दो से तीन चम्मच मैं इसमें नमक मिला रही हूँ।
नमक को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। नमक को भी मैंने मसालों में मिक्स कर दिया है। इसके बाद हम इसमें सबसे लास्ट में ऐड कर देंगे राई। यहाँ पे मैंने राई को पीस लिया था। अगर आपके पास में pilli sarso ki dal हो तो आप उसको भी अचार में ऐड कर सकते हैं। तो एक बार हम और वापस से सारे मसालों को मिला लेंगे। ये हमारा गोन्दे का अचार बनके बिल्कुल तैयार हो गया। आप चाहो तो केरी को ग्रेट करके भी इसमें मिला सकते हैं। ये आठ से दस दिन में बनके बिल्कुल तैयार हो जाएगा। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट्स करके आप ज़रूर बताएँ। फिर मिलते हैं जल्दी एक और नई वीडियो के साथ।